NAMASKAR, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Sem का रतोबा। जी हाँ, सही सुना, Sem का रतोबा। और इसे आम भाषा में Sem का रायता भी कहा जाता है और अचार भी के रूप में खाया जाता है। यह दाल और चावल के साथ खाने में तो और भी टेस्टी लगता है। इसके साथ सब्जी की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में और मेक श्योर आपको भी ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं रेसिपी। तो हम यहाँ पर आधा किलो Sem लिए हैं और वो Sem जो कि वाइट कलर का आता है और वो वाला नहीं जो कि ग्रीन कलर का आता है। आप यहाँ पर वाइट कलर वाला Sem यूज कीजिएगा। और फिर हम इसके दोनों साइड का पोड़ अच्छी तरह से हटा देंगे और इसका मुंह खोल देंगे। तो देखिए हम इस तरह से इसे करेंगे। इसका रेशा भी बाहर निकाल देंगे और इसका मुंह इस तरह से खोल देंगे ताकि अच्छी तरह से मसाले इसमें मिक्स हो सके। तो हम इसी तरह से इसके सारे मुंह को खोल देते हैं। मैं आपको पूरी तरह से दिखाती हूँ। देखिए इस तरह का। तो इसी तरह से हम बाकी Sem का भी इसी तरह से काम कर लेंगे और फिर हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे पानी। अब पानी को हल्का गर्म होने देंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट और चुटकी भर हल्दी और फिर इसमें एक उबाल आने देंगे। तो हम इसे कवर कर देते हैं ताकि जल्दी उबाल आ सके। तो देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे Sem को और इसे कवर कर कर कुक करेंगे। मिक्स करेंगे और कवर कर कर कुक करेंगे कुछ देर के लिए। कुछ देर हो चुका है। अब हम इसका कवर हटाएंगे और देखेंगे इसमें एक उबाल आ चुका है और फिर हम इसे चेक करेंगे कि ये कुक हुआ है या नहीं, क्योंकि हमें इसे 80% तक ही कुक करना है। तो इसे हम चेक करते हैं। तो ये अभी अच्छी तरह से कुक नहीं हुआ है, तो फिर हम इसे कवर कर कर कुछ देर और कुक करेंगे। कुछ देर बाद हम फिर इसे चेक करेंगे तो इसमें और भी अच्छी तरह से उबाल आ चुका है, आप देख ही रहे होंगे। फिर इसे उलट पुलट करेंगे और फिर हम इसे चेक करेंगे। तो इसे हम चेक करते हैं तो ये देखिए ये अब कुक हो चुका है 80% तक। अब हम गैस को बंद कर देंगे। सॉरी, हम इंडक्शन पे बना रहे हैं तो इंडक्शन को बंद कर देंगे और फिर हम इसे छान लेंगे।
और हम इसे किसी छन्नी में निकाल कर रख देंगे। और हमने इसे 80% इसलिए कुक किया है क्योंकि जब ये धीरे धीरे ठंडा होगा तो और ये कुक होता चला जाएगा। और इसे ठंडा होने देना है पूरी अच्छी तरह से, इसमें पानी कुछ भी ना हो। तो दो घंटे बाद देखिए ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें इसे हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। हम इसमें मसालों में ऐड करेंगे पिसा हुआ राई का पेस्ट, जो कि पीली सरसों वाली आती है ना, वो वाला। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। और हम यहाँ पर हरी मिर्च एक कैंची की हेल्प से कट कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर जितना भी प्रोसेस किया उसमें चाकू का चाकू का यूज नहीं किया। तो ये भी इसमें बहुत अच्छी बात है कि एक ऐसी रेसिपी है जिसमें हम चाकू का भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। और ये बनने बनने में भी आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और खड़ा अदरक लहसुन। और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सरसों ऑयल, और वो भी कच्चा सरसों ऑयल। और फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स हम अपने हाथों से करेंगे क्योंकि हाथ ही सबसे अच्छा इंस्ट्रूमेंट होता है कोई भी चीज़ के लिए। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे। तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी अजवाइन और मंगरेला, और इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसे टेस्ट करते हैं कि इसमें सॉल्ट कैसा है, क्योंकि मैंने इसे कुक करने के टाइम में सॉल्ट ऐड किया था तो थोड़ा कम है। तो फिर हम इसमें थोड़ा सा और सॉल्ट ऐड कर देंगे, और अगर आपको ये सॉल्ट उतना ही पसंद है तो आप उतना ही रहने देंगे। फिर हमें मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो लीजिए तैयार है ठंडी ठंडी Sem की रतोबे। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। और फिर हम इसमें गार्निशिंग करेंगे मंगरेले के साथ। पीले रंग पर काले कलर कितना खूबसूरत लग रहा है। तो लीजिए तैयार है आपके लिए, जी हाँ आपके लिए Sem का रतोबा। बट इसे आपको अपने घर पर बनाना होगा और हमें COMMENT बॉक्स पर COMMENT करना होगा कि कैसा बना है। तो इसको बनाने के लिए आप रेसिपी की इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए, जो कि सारे इंग्रेडिएंट्स का नाम ये है।
I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में, ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा सके। और मेरे चैनल को SABSCRIBE करने में कोई भी कंजूसी मत कीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को SABSCRIBE ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो हमेशा लाती रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। तो फिर मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ इसी चैनल पे। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.